दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। भाइयों अब 40-50 दिन बचा हुआ है और इस 40-50 दिन में आपकी bpsc के लिए जो जर्नी है वो बहुत ही खतरनाक होता है। इस वक्त आप बुक ढूंढ रहे होते हैं कि कौन सा किताब, कौन सा किताब, कौन सा किताब जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो आखिर हम कौन सी किताब को ढूंढ रहे होते हैं और उन किताब में ढूंढ क्या रहे होते हैं कि क्या क्या होना चाहिए, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है हम इस पे बात करेंगे। तो जो मुझे लगता है कि तीन किताबें और एक current affairs यदि आपके हाथ में हो तो आप आने वाली 40 से 50 दिनों में रिवीजन करके, रिपीटेशन करके और मेजरली current affairs को याद करके बहुत आराम से bpsc को निकाल सकते हैं। 150 क्वेश्चनों में 100 से 120 के बीच में सॉल्व करने पे आप प्रीलिम्स को क्रैक कर लेते हैं, ये आपको जानकारी होगी। प्यारे भाई, आप लास्ट टाइम में, लास्ट नोट में, लास्ट मिनट में आप क्या ढूंढ रहे होते हैं? तीन चीजें ढूंढ रहे होते हैं। क्या क्या है प्यारे भाई? तो आप भी जानते हैं वो मेजरली क्या क्या है। एक तो current affairs जो सबसे ज्यादा हर्डल है, सबसे बड़ा हर्डल है कि कहाँ से कौन से सोर्स से current affairs पढ़े पढ़ें जहां से हमारा काम बन जाए, क्योंकि ये 25 से 30 नंबर के क्वेश्चंस यहां से आते हैं और 25 से 30 नंबर बहुत बड़ा एरिया होता है। जो 25 से 30 नंबर जो एरिया होता है बहुत बड़ा एरिया होता है। दूसरा जो सबसे बड़ा चीज होता है कि आपने पढ़ा तो बहुत सारा है बट भूल जा रहे हैं, या लास्ट टाइम रिवीजन जिससे कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो तो उसको लास्ट टाइम रिवीजन कहते हैं। यानी पढ़ाई तो सब कर लिया हमने, सारे टॉपिक तैयार है, हिस्ट्री हमने पढ़ लिया, बिहार स्पेशल पढ़ लिया है, है ना, ज्योग्राफी पढ़ लिया, पॉलिटी पढ़ लिया और मेजरली साइंस जहां से क्वेश्चन हिस्ट्री, साइंस और बिहार स्पेशल इन तीनों से आते हैं, तो हम कहां से रिपीटेशन करें, कहां से रिवीजन करें, not repetition it's revision, revision कहां से करें। दूसरा, तीसरा कि लास्ट टाइम में हम अपने कॉन्फिडेंस को तैयार करने के लिए, बिल्डअप करने के लिए, कॉन्फिडेंस लाने के लिए bpsc टाइप के क्वेश्चंस कहां से करें जो प्रैक्टिस करें। तीन मेजर हर्डल है आपके लिए और तीन मेजर हर्डल के बाद एक हर्डल होता है जो आपको पता है घटना चक्र, जिससे आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को करते हैं और अपने कॉन्फिडेंस को बिल्डअप करते हैं। तो घटना चक्र एक बुक तो है ही, बाकी इन तीनों को कंप्लीट करने के लिए SRS Classes और sdm rahul sinha sir ने बहुत तरीके से तीन किताबों को लाया है। ये प्यारे भाई, ये तीन किताबें आपको आपके स्क्रीन बोर्ड पे दिख रही होंगी। पहला है प्रीलिम्स बूस्टर। इसकी खासियत क्या है हम आपको बता रहे हैं। बेसिकली हम लोगों ने इसमें 10 साल के जितने एग्जाम्स bpsc के हुए हैं, आप इनके इनको देखेंगे तो बाजार में आपको 40 से 50 रुपए में मिल जाएगा। 40 रुपए में 60 पेज है। कितने पेज है? 60 पेज। कि लास्ट टाइम आपको इशू भी ना हो, एकदम आराम से आप इस 60 पेज को रिवाइज कर लें। 60 पेज हम लोगों ने इसको लॉन्च किया 60 पेज में, यानी 30 पन्ना 60 पेज। यदि आप एक हफ्ते में पूरे अपने एग्जाम के जितने 10 साल में एग्जाम्स हुए हैं bpsc ने पेपर्स लिया है, चाहे सीडीपी हो, चाहे bpsc हो, चाहे ऑडिटर हो, इन सब के मेन मेन फैक्ट्स को हमने ऐड करके, हम सबने ऐड करके इस बुक में रखा है, ताकि लास्ट टाइम रिवीजन हो जाए आपका, आपने जितना पढ़ा है वो सारा रिवीजन हो जाए।
दूसरा, हम लोग current affairs की बात कर रहे हैं। सिक्सटी नाइन्थ में जिस हिसाब से current affairs पूछा गया था उसी हिसाब से इन current affairs के क्वेश्चंस को हम लोगों ने बनाया है। इसमें हम लोगों ने current affairs के उन टॉपिक को दिखा है, उस टॉपिक के फिर एक्सप्लेनेशन को कि कहां से, किस सोर्स से और किस तरीके से इस current affairs पूछा गया है, उसी हिसाब से हम लोगों ने मेजरली डिजाइन किया है इस current affairs को। ये भी बहुत बड़ा नहीं है, मात्र एक सौ नब्बे बानवे पेज का है। और इस एक सौ नब्बे बानवे पेज में मैं आपको बता दूं कि साढ़े सात सौ current affairs एमसीक्यू भी है। और ये वो एमसीक्यू है जहां से आपके प्यारे भाइयों, प्यारे दोस्तों, प्यारे यारों, जो bpsc के पैटर्न पे बनाए गए हैं, खुद सोच समझ के bpsc ने जिस तरीके से सिक्सटी नाइन में पूछा था उस तरीके के पैटर्न को यदि आप इस current affairs के बुक को पढ़ के और उन क्वेश्चनों को प्रैक्टिस कर लेते हैं तो बहुत ही आसान होगा। तीस में अट्ठाईस क्वेश्चन, छब्बीस क्वेश्चन तो आराम से आप डील कर पाएंगे, एकदम आराम से। अगला है प्रैक्टिस। अंतिम टाइम में आप लोग प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन करते हैं। ये सेकंड टाइम, इसका सेकंड एडिशन निकला है, अभी अभी सेकंड एडिशन निकला है। फर्स्ट एडिशन निकला था, उसके बाद सेकंड एडिशन निकला है। इसमें तीन चार क्वेश्चन पूरे बुक में आ, गलत मतलब लाइक टाइपिंग मिस्टेक्स था, उसको ठीक करके सेकंड एडिशन अभी लॉन्च किया गया है। ये तीनों किताब यदि आप तरीके से पढ़ लेते हैं, तीनों किताब को यूटिलाइज कर लेते हैं, तो आप आराम से एक सौ दस, सौ से एक सौ दस स्कोर धूमधाम से कर लेंगे। आप भी जानते हैं कि bpsc तीस से चालीस परसेंट क्वेश्चंस को हर हाल में रिपीटेशन मोड में रखता है। प्रीलिम्स बूस्टर को करेंगे वो तीस से चालीस क्वेश्चन आपके कवर हो जाएंगे। तीस क्वेश्चन current affairs के वो आराम से इस current affairs से आप कवर कर लेंगे साठ। और यदि आप प्रैक्टिस करते हैं तो आपने जितना पुराना पढ़ा हुआ है उस सब का रिवीजन करने पे आप चालीस पचास आराम से कर लेंगे अपने स्कोर को। साठ और पचास एक सौ दस, इसी को जोड़कर मैंने कहा कि आप एक सौ, सौ से एक सौ दस स्कोर आराम से धूमधाम से कर लेंगे इतनी बड़ी हर्डल को भी। इन तीनों को बहुत ही ध्यान में रखकर विशेष शिक्षकों और राहुल सिन्हा सर के निर्देशन में इसको तैयार किया गया है। और एक यदि आप इन तीनों बुक को अच्छे से उपयोग करते हैं, अच्छे से पढ़ते हैं, तो बहुत आराम से सत्रहवीं bpsc आपके हाथ में होगा। इसके प्रीलिम्स को आप अपने हाथ में कर लेंगे। बहुत बड़ी वैकेंसी है, दो हज़ार वैकेंसी बहुत बड़ा वैकेंसी होता है, आप भी जानते हैं। और इस बार प्री बहुत बड़ा हर्डल होगा, यदि आप प्रीलिम्स को पार कर लेंगे, बीस हज़ार बच्चे प्रीलिम्स में क्वालिफाई करने वाले, बीस हज़ार विद्यार्थी क्वालिफाई करने वाले हैं। दो हज़ार सीट का दस गुना बीस हज़ार। चाहे पैटर्न थोड़ी बदल रहा है, bpsc के चेयरमैन ने कहा कि सेम पैटर्न पे होगा, हाँ क्वेश्चंस का लेवल टफ होगा, तो पैटर्न तो बदला नहीं है, तो उसको ध्यान में रखकर ही हम लोगों ने इसको बनाया हुआ है। उम्मीद करते हैं कि आप, आपको ये सेशन आपके लिए लाभदायक होगा। फिर मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में। अभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।